आज मैं आपको जीरो हीरो का एक ऐसा स्ट्रेटेजी बताऊंगा जिसमें आपका प्रॉफिट कम से कम यहाँ पर 10 गुना से लेके कम से कम आप यहाँ पे 50 गुना, 50 गुना की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ तक आप कर सकते हैं। आपके जितने पुराने लॉस है वो सारे प्रॉफिट में तब्दील हो जाएंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले कुछ बातों का ध्यान रखना बड़ा ज़रूरी है, उस बारे में एक बार मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप एक चार्ट देख लीजिए, ये 12 तारीख का है, मतलब ये कल ही का ही है। आज 13 तारीख है, कल था 12 तारीख, 12 सितंबर। आप देख सकते हैं मार्केट ने किस तरीके से एक शानदार मार्केट ने यहाँ पर 2 बजे के आसपास मार्केट ने लगभग यहाँ पे 400 पॉइंट का मार्केट ने मोमेंटम दिया था और यहाँ पे जो प्राइस बना था वो 5 रुपये का जो प्रीमियम था वो 5 रुपये का प्रीमियम बहुत ज़्यादा आसानी से वो 120 तक पहुंच चुका था। 5 रुपये का प्रीमियम 120 तक पहुंच चुका था। अंदाज़ा लगाइए कि ये कितना गुना गया होगा। इसका मतलब है कि मार्केट में आप ऐसे स्ट्रेटेजी अगर इस्तेमाल करेंगे तो आपके प्रॉफिट का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। जहाँ पे हम लोग हर बार कुछ परसेंट लेके बात करते हैं कि भाई 10% मिल जाए, 5% मिल जाए, मार्केट से एग्जिट हो जाएंगे। ऐसे स्ट्रेटेजी में आपके पुराने जितने भी लॉस है सारे के सारे धुल जाएंगे, सब रिकवर हो जाएंगे। लेकिन हीरो जीरो के कुछ अपने नियम कायदे होते हैं, उनको बिना माने आप कभी भी इस तरीके के ट्रेड तो पकड़ ही नहीं सकते। तो क्या नियम कानून है उसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। सबसे पहला नियम यही है कि हीरो जीरो जो स्ट्रेटेजी है ये हर रोज नहीं बनता है। <clears throat> अगर आप हर रोज के भरोसे में आएंगे और पैसा बेमतलब का अगर सोच के निवेश कर देंगे, आप कभी प्रॉफिट नहीं कर सकते। पॉइंट नंबर 1 यही है। पॉइंट नंबर 2 के बारे में बात करते हैं। हीरो Zero Strategy में सबसे पहला मानसिकता बड़ा ज़रूरी है, जहां पे आपको ये सोचना पड़ेगा कि आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया है उसका पैसा नुकसान भी हो सकता है। इसीलिए उसको कहते हैं कि, कि या तो हीरो बनेगा या तो जीरो बनेगा। कुल मिला के ये पूरी तरीके से आप सोच देखा जाएगा तो ये एक ऐसा किस्म का ट्रेड होगा जिसमें कोई गारंटी नहीं होगी। लेकिन मैं आपको तरीका बताऊंगा कि पूरे पक्के तौर पे आप यहाँ पे किस तरीके से प्रॉफिट कमा सकते हैं, वो जब मैं आपको बताऊंगा आपको समझ में भी आ जाएगा। लेकिन क्राइटेरिया बताना बेहद ज़रूरी है, लोग उसी में ही सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर लेते हैं। अगला, यहाँ पे आप ओटीएम में काम करेंगे ना कि आप आईटीएम में काम करेंगे, इस बात को याद रखिएगा। ओटीएम का इसलिए क्योंकि उस वक्त, ये किस वक्त होगा, ये दोपहर के वक्त होगा। उस वक्त इसका इंट्रिंसिक वैल्यू इतना बढ़ जाता है जो ओटीएम से आईटीएम बनेगा और आईटीएम से सुपर आईटीएम बन जाएगा। इस बात को आप लोग याद रखिएगा।
जीरो हीरो ट्रेड को करने के लिए दिन के किसी भी वक्त किया जा सकता है क्या? उसका उत्तर है नहीं, दिन के किसी भी वक्त नहीं किया जा सकता है। ये सिर्फ और सिर्फ दो बजे के बाद ही संभव है। अगर दो बजे के बाद कोई मूव आ रहा है तो छोड़ दीजिएगा, उस वो मूव हो सकता है ऊपर जाए, लेकिन वो हीरो जीरो ट्रेड नहीं कहलाएगा। हीरो जीरो ट्रेड और कौन-कौन सा हमें चीज जो देखना पड़ेगा जो हीरो जीरो ट्रेड के अंतर्गत नहीं आता है, मैं पहले उसके बारे में आपको बता दूं। मार्केट अगर शुरुआत से ही अगर ट्रेंड कर रहा है, मान लीजिए 300 पॉइंट 400 पॉइंट मार्केट में एक मूव आ गया है, वो हीरो जीरो ट्रेड नहीं होगा। ये एक बात याद रखिएगा। अगला है कि मार्केट अगर जिगजैग आकार में चल रहा है, 200 पॉइंट ऊपर चल रहा है, 300 पॉइंट नीचे चला गया, अगले ही 15 मिनट बाद मार्केट फिर से 200 पॉइंट ऊपर चला गया, ये हीरो जीरो ट्रेड का दिन है ही नहीं, समझ लीजिए पहले आप। इस बात को बिल्कुल दिमाग में फंसा के बिठा के रखना है। और मार्केट में मैंने आपको जैसे कहा है कि 2 बजे से पहले कोई हीरो जीरो ट्रेड होता ही नहीं है, फिर वो हीरो जीरो नहीं होगा। मैं आपको उदाहरण समझाता हूं कि मान लीजिए मार्केट शुरू हुआ और पहले ही मार्केट अच्छा खासा फॉल हो रहा है, ठीक है। अब आप सोचेंगे एक्सपायरी का तो दिन है, पैसा इन्वेस्ट करने में क्या है, ओटीएम में तो पैसा लगाना है। अब यहाँ पे फर्क है, अगर आप सुबह के सवा नौ बजे, नौ बज के बीस मिनट को, नौ बज के तीस मिनट को अगर आप सोचते हैं कि मैं मार्केट तो मूव कर रहा है, या तो ऊपर जा रहा है या तो नीचे जा रहा है, मैं यहाँ पे पाँच रुपए का प्रीमियम ले लेता हूँ, ये चला जाएगा पचास में, ये चला जाएगा दो सौ पे, सौ पे, नहीं जाएगा। वो इसलिए नहीं जाएगा, मार्केट में मोमेंटम है, आपकी बातें मान्य है, लेकिन उसका इंट्रिंसिक वैल्यू उस वक्त बढ़ा हुआ नहीं है। जहां पे सुबह के सवा नौ बजे, साढ़े नौ बजे आपका आईटीएम जितने मजबूती से काम करेगा, उसका जितना वैल्यू बढ़ेगा, उसका प्रीमियम जितने तेजी से बढ़ेगा, उसका आधा भी आपका पाँच रुपए वाला, सात रुपए वाला, दस रुपए वाला नहीं बढ़ेगा, वो उल्टा डीके होते रहेगा आपके आंखों के सामने। आप देखेंगे कि अगर मार्केट शुरुआत में खुला है और धीरे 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 अगले ही दस मिनट के अंदर मार्केट दो सौ पॉइंट ऊपर चला गया, आप सोचोगे अरे वाह वाह मार्केट ऊपर जा रहा है, मैं यहाँ पे पाँच रुपए वाला प्रीमियम ले लेता हूँ, मार्केट जैसे तीन सौ पॉइंट चला जाएगा तो मेरा ये पाँच रुपए का सत्तर रुपए बन जाएगा। करके देखिएगा, नहीं जाएगा। ऊपर से आपको ये बहुत कम, ये ऊपर जाएगा और फिर नीचे आएगा, बहुत ऊपर नहीं जाएगा लेकिन ज़्यादा नीचे जाएगा, फिर थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर नीचे जाएगा, मार्केट की ठहर जाएगा, फटाफट नीचे चला जाएगा। कुल मिला के आप देखेंगे कि मार्केट सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट ऊपर गया, पर आपका पाँच रुपए का प्रीमियम, प्रीमियम जो है जहां का वही बैठा हुआ है, उसमें तो कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही है। वो इसी वजह से होता है क्योंकि सुबह उसका इंट्रिंसिक वैल्यू बहुत कम होता है, उसमें आपको फायदा नहीं मिलेगा। इसी का उल्टा दो बजे के बाद होता है, एक्सपायरी के दिन, किसी भी एक्सपायरी की मैं बात कर रहा हूं, उस समय जितने तेजी से आपका आईटीएम नहीं बढ़ता है, उससे कई गुना तेजी से आपका ओटीएम बढ़ता है। इस बात को याद रखिएगा, आईटीएम से कई गुना तेजी ओटीएम बढ़ता है और खासकर बढ़ता है आपका सिंगल डिजिट। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे अरे हीरो जीरो ट्रेड तो रोज बना सकते हैं, तो क्यों नहीं बना सकते, कब नहीं बना सकते, सिनेरियो क्या होना चाहिए, क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए, इसे जाने बिना आप हीरो जीरो ट्रेड ले ही नहीं सकते हैं। आगे अब बात करते हैं हीरो जीरो ट्रेड लेते कैसे। मैंने आपको सारी मैंने चीज़ें बता दी कि, कि आपके पास क्या होना चाहिए और क्या नहीं होना चाहिए। और बाकी एक्सपायरी की बात करते हैं तो पाँचों के पाँचों दिन, सोमवार से लेकर शुक्रवार तक तो एक्सपायरी एक्सपायरी है। किसी भी दिन अभी जो मैं सेटअप बताने वाला हूँ, ये सेटअप अगर आ जाता है तो फिर आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। याद रखिएगा, मार्केट जिस बिंदु से शुरू हो रहा है, जिस पॉइंट से पॉइंट से शुरू हो रहा है, दो बजे तक अगर वो पॉइंट पॉइंट टू पॉइंट, मान लीजिए यहाँ से शुरू हुआ है और मार्केट का दो बजे तक का लो यहाँ पे लगा है, ये सुबह का सौ सवा नौ बजे का हाई है, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये सवा नौ बजे का हाई है और ये दो बजे तक का लो है। और मार्केट मान लीजिए कि इसी बीच मार्केट ट्रेड कर रहा है, कभी ऊपर कभी नीचे। अब इसका जो दायरा है ये सिर्फ 200 से लेके 250 पॉइंट के बीच में होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। याद रखिएगा, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है मैं पूरे हाई लो की बात कर रहा हूँ। कभी-कभी होता है कि पहला पाँच मिनट का कैंडल, पंद्रह मिनट का कैंडल बहुत बड़ा बनता है, यही हो जाता है 200 मिनट, या शुरुआत का एक मिनट का कैंडल 200 पॉइंट का, 300 पॉइंट का एक कैंडल बनता है, फिर उसके बाद फिर मार्केट थोड़ा और नीचे आता है और फिर ऐसे ट्रेड करता है। आप सोचेंगे कि यार सवा नौ, नौ बज के सोलह मिनट से तो मार्केट दो, डेढ़ सौ पॉइंट के अंदर मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो फिर इसमें हमको बहुत बड़ा मूव मिलेगा। नहीं मिलेगा। हो सकता है मार्केट पूरे दिन कंसोलिडेट कर जाए, क्योंकि इसका जो हाई है, ये हाई और पूरे दिन भर का जो लो है, ये हो सकता है 400 पॉइंट का हो जाए, 500 पॉइंट का हो जाए। हालांकि मार्केट नौ बज के सोलह मिनट या नौ बज के सत्रह मिनट से लेके दो बजे तक सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट में था, लेकिन मार्केट जो ऊपर से गिरता हुआ आया उसका क्या। इसलिए पूरे दिन भर का ठीक सवा नौ बजे से लेके दो बजे तक मार्केट का हाई और लो सिर्फ 200 से 250 पॉइंट का होना चाहिए। इस बात का बड़े ध्यान से इसका इसका ध्यान रखिएगा। और उसके बाद आपको उसके हाई और लो को मार्क कर देना है। कैसे? ये 12 तारीख का है, इसको मार्क कर दीजिए, ये मार्क कर दिया आपने। अब इसके बाद आप चले जाइएगा 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे। ये तो 15 मिनट का है, क्योंकि 15 मिनट का आप पूरा इंतजार करेंगे तो मार्केट बहुत सारा निकल भी सकता है, तो आप यहाँ पे इंतजार कर सकते हैं।
आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम का आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे जैसी मार्केट ब्रेकआउट देगा, ब्रेकआउट देने के नियम क्या है, अगर आप पाँच मिनट पे के टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हैं तो आप जो लाइन बना रहे हैं ना, इसके ऊपर मार्केट दो कैंडल क्लोज करना चाहिए। पहला कैंडल ग्रीन हो सकता है, अगला कैंडल रेड हो सकता है, तो भी चलेगा, जरूरी नहीं है। मान लीजिए ब्रेकआउट कैसे हुआ मैं आपको समझा देता हूँ, आपको बहुत आसानी से समझेगा, तो आप ज्यादा पॉइंट कैप्चर कर पाएंगे। मार्केट मान लीजिए ये आपका लाइन आपने बनाया है हाई का, और यहाँ पर पहले एक कैंडल बनना ग्रीन, एक बड़ा सा मान लीजिए एक, एक एनगल्फिंग कैंडल बना, उसके बाद फिर मार्केट एक छोटा सा शूटिंग स्टार बनाता है रेड कलर का, फिर भी ये आपके ये जो आपने यहाँ पे रेजिस्टेंस बनाया हुआ था उसके ऊपर है दोनों, लेकिन ये सही वाला है, तो आप यहाँ पे कॉल लेके बैठ सकते हैं। आप देखिएगा कि मार्केट, मार्केट फिर धीरे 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 ऊंचाई तक चला जाएगा। अब बात करते हैं कि ऊंचाई तक जाएगा तो कब तक होल्ड करना है। अच्छा, उससे पहले और एक बात बता देता हूँ, इसी चीज़ को आप नीचे भी कर सकते हैं कि अगर मार्केट ऊपर नहीं जा रहा है तो हो सकता है फिर मार्केट में नीचे की ओर मूव आए, ये भी होता है, कई बार होता है। जरूरी नहीं मार्केट ऊपर ही जाता है, हीरो जीरो किसी भी तरफ जाए, अगर नीचे आता है तो फिर नीचे वाला ट्रेड ले लीजिए, बस हो गया काम आपका। अभी, अभी मैं बात करता हूं कि आप यहां पर ट्रेड कितने देर होल्ड करेंगे। सबसे पहली बात है, यहां पर सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बताता हूं होल्ड करने का, वो ये होगा कि अगर मार्केट में आप तीन बजे तक होल्ड करके बैठे रहते, याद रखिएगा आपका पैसा बहुत बनेगा, तभी जाके आप बीस गुना, तीस गुना, पचास गुना आप कमा पाएंगे। मान लीजिए आपने पांच रुपए का एक प्रीमियम खरीदा, दस रुपए का मान लीजिए दस रुपए का आपने प्रीमियम खरीदा, और वहां पे आपने दस रुपए का प्रीमियम मान लीजिए आप बैंक निफ्टी में काम करते हैं तो दस रुपए का मतलब कितना होता है, डेढ़ सौ रुपए। तो डेढ़ सौ रुपए के हिसाब से आपने पंद्रह क्वांटिटी लिया है और इसको थोड़ा बढ़ा देते हैं, आप मान लेते हैं आपने दस क्वांटिटी, दस लॉट लिया है और आपने पंद्रह सौ रुपये खर्चा किया है। समझिए बात को, आपने दस रुपये का प्रीमियम खरीदा है और दस लॉट ले लिया है, खर्चा आपका पंद्रह सौ हुआ बैंक निफ्टी में। ये बैंक निफ्टी का ही चार्ट है। और मान लीजिए कि ये वाला बुधवार का दिन है, इसको आप मान के चलिए कि बुधवार का दिन है और आपको यहाँ पर तीन बजे तक आपने रुक गए तो पंद्रह सौ रुपये आपका वो दस रुपये का कहाँ तक जा सकता है, बहुत आसानी से, बहुत आसानी से वो सौ रुपये जा, जा सकता है, उससे तो ज़्यादा जाएगा ही, मैं आसानी की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये बहुत आसानी से आपका दस रुपये का सौ रुपये जा सकता है, मतलब ये टेन टाइम्स की बात कर रहा हूँ, टेन टाइम्स, दस रुपये का बीस रुपये होगा मतलब टू टाइम हुआ। उसी तरीके से अगर सौ रुपये तक जाता है ये टेन टाइम्स हो जाएगा। तो आपका पंद्रह सौ वाला कितना चला जाएगा, अब जरा आप इस दिमाग लगा के देखिए, हिसाब आप पर मैं छोड़ता हूँ।
और ये सुनने में बड़ा ऐसा लग रहा है, ऐसा थोड़ी होता है, लेकिन इसके पीछे आप किस तरीके से करेंगे उसको पहले समझ लीजिए। इतना बड़ा प्रॉफिट आप अगर कमाने जाते हैं तो आप कैसे कमाएंगे, सबसे पहले वो समझ लीजिए। ये कमाने का एक ही तरीका है और वो तरीका ये है कि अगर आप बिना देखे उसको होल्ड करते हैं। कई बार होता है कि लोग देखते, अरे दस रुपए का प्रीमियम बीस चला गया, तीस चला गया, पचास चला गया, प्रॉफिट मतलब पांच गुना हो गया और बर्दाश्त ही नहीं हो रहा, अरे इसके बाद मार्केट अगर गिर गया तो क्या होगा। आप तुरंत वहां से एग्जिट कर जाते हैं। कितना लिया, पांच गुना। मार्केट जहां पे कई बार दस रुपए का प्रीमियम दो सौ रुपये चला जाता है, कभी कभार होता है ट्वेंटी टाइम्स भी आपको मिलता है, ऐसा भी होता है, लेकिन लोग उतना होल्ड नहीं कर पाते। उसका मेन कारण वही होता है क्योंकि पिछले समय में इतना लॉस व्यक्ति कर चुका है, तो जहाँ पे उसको पाँच गुना प्रॉफिट मिल रहा है। मैंने आपको जैसे उदाहरण दिया, आपने पंद्रह सौ रुपये खर्चा किया है और उसका पाँच गुना कितना हो जाएगा, आप ज़रा उसका हिसाब करके देखिएगा, साढ़े सात हज़ार। तो पंद्रह सौ रुपये खर्चा करके उसका अगर पाँच गुना आपको मिल रहा है साढ़े सात हज़ार, उसमें क्या बुराई है? आप कहेंगे यार पंद्रह सौ रुपये खर्चा करके साढ़े सात हज़ार मिल रहा है, ये तो बहुत बड़ी रकम है। तो इस हिसाब से भी अगर आप देखते हैं तो आपका पैसा बहुत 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 ज़्यादा बनने लगता है। तो कहने का मेरा मतलब है कि आप यहाँ पे दो तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। या तो आप अगर पीएनएल स्टेटमेंट की तरफ अगर आपका नज़र रहेगा, हो सकता है कि आप ज़्यादा देर होल्ड ना कर पाए। ज़्यादातर लोगों की साइकोलॉजी ऐसी काम करती है क्योंकि हमें लॉस देखने की आदत ज़्यादा है, प्रॉफिट देखने की नहीं। तो प्रॉफिट जब होने लगता है तो बर्दाश्त नहीं होता है, हम बहुत समय से पहले हम एग्जिट हो जाते हैं और फिर जब मार्केट और आगे निकल जाता है हमें पछतावा होता है। तो बेहतर होगा कि जब हीरो जीरो ट्रेड ले रहे हैं, एक ऐसा रकम लीजिए अगर वो जीरो भी हो जाता है आपका दिक्कत ना हो, और छोड़ दीजिए उसको मार्केट में, जाने दो आपको कहाँ जाना है। और फिर देखिए तीन बजे के बाद आप आके देखिएगा कि उसमें प्रॉफिट आपका कैसा बन रहा है, तब जाके मजा आता है। ये तरीका होता है प्रॉफिट को कमाने का और बढ़ाने का। मैं आपको उदाहरण देता हूँ। जिस दिन मार्केट का रिजल्ट आया था, माफ कीजिएगा इलेक्शन का रिजल्ट आया था चार जून को, चार जून को मार्केट का, मार्केट में उसमें रिजल्ट आया था। आपको पता है उस समय पचहत्तर वाला, मैंने एक चीज़ देखा था, पचहत्तर वाला जो प्रीमियम था, हालांकि वो कोई एक्सपायरी, एक्सपायरी के हिसाब से मैं आम दिन की बात कर रहा हूँ, पचहत्तर रुपये का जो प्रीमियम था बैंक निफ्टी में, जब मार्केट एंड हुआ, बंद हुआ, तो उस प्रीमियम की कीमत पुट साइड का वो बन गया था तीन हजार। अब आप सोच के देखिए कितना गुना गया है। ये कब हो सकता है? ये तभी हो सकता है जब आप बिल्कुल नज़र नहीं दे रहे। आपने मान लीजिए आपने पुट लेके छोड़ दिया होगा और फिर मार्केट खत्म होने के बाद ही मैं उसको देखूंगा कि उसमें कितना बना है। तो अगर आपने उस समय ये अगर सोच के देखिए कितना बड़ा रकम हो जाता है, कितना बड़ा रकम हो जाता है ये।
पचहत्तर रुपये का तीन हज़ार का मतलब कितना बन रहा है? लगभग लगभग ये चला गया है चालीस गुना, forty times, not ten times, forty times से भी ज्यादा है, लगभग लगभग फोर्टी टाइम्स के आसपास है। तो ये कब हो सकता है? जब आप हीरो जीरो ट्रेड करने जाते हैं, आपने ट्रेड ले लिया और ऐसा रकम लिया है कि वो चला भी जाएगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मैं देखूंगा तो तीन बजे, तब आपका प्रॉफिट होगा। एक उदाहरण और देख लीजिए, ये तीन तारीख का है, सितंबर महीने का तीन तारीख, वही चीज़ है। अगर आप देखेंगे तो मार्केट का हाई और लो को अगर आप मापने जाएंगे तो कम से कम यहाँ पे मार्केट दो सौ ढाई सौ पॉइंट का ही यहाँ पे रेंज दे रहा है और फिर जाके यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट मिलता है इस जगह पे। ये भी लगभग दो ढाई बजे के आसपास है, ढाई बजे के आसपास तीन तारीख को आया था और मार्केट बिल्कुल तीन बजे, तीन बजे तक देखिए, तीन बजे सवा तीन बजे तक मार्केट कहाँ पर पहुंच गया है। तो इसलिए कहते हैं कि अगर आप बड़े ट्रेड लेना चाहते हैं तो आपको फिर हीरो जीरो के लिए ट्रेड को छोड़ना पड़ेगा और उसको ग्रो करने देने के लिए देना पड़ेगा, तब जाके बड़ा पैसा बन सकता है। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।